लालच और जादूई पेर बहुत साल पहले शाम नाम का एक लकड़ा रहा था वो काफी महनती था वो हर दिन जंगल जाता और वहां से लकड़ियां काटके अपने तांगे पर लेकर बाजार जाया करता था तुम्हारे पास सबसे अच्ची लकड़ियां होती है शाम क्योंकि तुम जंगल में रहते हो और तुम जंगल का कोना कोना जानते हो येलो शाम पर संभाल के तुम बहुत अच्छे और महनती इनसान हो पर मुझे पता है कि तुम्हारी एक कमजोरी भी है, जुआ खेलना घबराव नहीं राम, मैं ये जुआ जल्दी ही छोड़ दूँगा बस आज आखरी बार खेलूँगा आज मेरी किस्मत बहुत अच्छी है अगर आज मैं बहुत पैसे जीत गया तो मैं जुआ खेलना हमेशा के लिए छोड़ दूँगा शाम के साथ तीन लोग पत्तों के साथ बैठे थे सब शाम पे हस रहे थे शाम का सर जुग गया और वो वहां से चला गया शाम को जुआ खेलना बहुत पसंद था पर जुए को शाम नहीं पसंद था वो हमेशा हारता रहता था राम सही कह रहा था वही मेरा सचा दोस्त है अब मुझे जुआ खेलना हमेशा के लिए छोड़ देना चाहिए मैं वादा करता हूँ अब से कभी भी जुआ नहीं खेलूँगा भगवान मुझे आशरवाद दो कि मेरी सारी गलत आदितें खत्म हो जाएं हर दिन की तरहा शाम फिर से जंगल में लकडियां काट रहा था अचानक उसे कुछ आवाज सुनाई देती है उसे कोई नहीं दिखता उसे फिर से तेज आवाज आती है और वो उस आवाज की तरफ जाता है बचाओ, बचाओ, कोई मुझे बचाओ, कोई है शाम दद्दू की मदद करने के लिए उनकी तरफ दौरता है दद्दू का पैर पत्थर में फस गया था शाम जाके जल्दी से पत्थर हटाता है और उसे एक पाजू करता है वो दद्दू को उठा के अपने तांगे पे ले जाता है दद्दू का कोई नहीं था तो शाम ने उनकी सेवा एक दम अपने पिताजी जैसे की दद्दू की तब्यत अब ठीक हो जाती है शुक्रिया शाम, तुमने मेरी जान बचाई और मेरा खयाल रखा तुम बहुत दयालू इनसान हो ये तो मेरा फर्स था दद्दू दद्दू अपने हाथ से निकाल के शाम को कुछ देते हैं शाम उसे देखता है वो एक बीच था इस बीच का मैं क्या करूं दद्दू ये कोई साधारन बीच नहीं है बेटा ये पेड एक साल में फल देने लगता है और इसमें साल भर में जितने फल आते हैं एक साथ उगते हैं सबसे ज़्यादा रसीले और मीठे और सबसे स्वादिश फल आते हैं इसके बस एक बात का ध्यार रखना कि तुम फल तोड नहीं सकते जब जिस फल का मौसम होगा वो अपने आप गिर जाएगा दद्दू वहां से चले जाते हैं फिर शाम अपने बागीचे में जाके बीच बो देता है पेड साल भर में उग जाता है एक साल बाद पेड आम, संत्रे, अंगूर, पाइनपल से लह लहा रहा था शाम तांगे में आम भरके बाजार लेकर जाता है तभी वहां से राम निकलता है कहां हो तुम शाम? काफी दिन से दिखे नहीं और मुझे लगता है कि तुमने लकडी का काम बंद कर दिया हाँ राम, अब मैं शहर के सबसे अच्छे फल बेचता हूँ वह शाम, सुनकर काफी खुशी हुई घर जाते वक शाम उसी जुए खाने से गुजरता है उसका मन बहुत था जाने का, पर वह नहीं जात ए शाम, चल आजा जुआ खेलते हैं नहीं नहीं, मैंने जुआ खेलना छोड़ दिया है मैंने सुना है, तुँ अच्छे पैसे कमा रहा है हाँ पर अब मैंने जुआ खेलना छोड़ दिया है सिर्फ एक खेल हो जाए शाम, तीन लोगों के साथ जुआ खेलना चालू करता है आज मेरा अच्छा दिन है, आज मैं सब जित जाऊंगा, आज मैं एक तांगा भर के सेब की शर्ट लगाता हूँ सेब, वो भी गर्मी में? नामुम्किन, मुझे तुम पे भरोसा नहीं, दिखाओ मुझे, कहां है सेब? तुम्हें मुझे भरोसा नहीं, रुको, मैं अभी वापस आया शाम जाके सेब तोड़ना जालू कर देता है आज जीतने के बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए, ये फल भी नहीं शाम सेब लेकर पहुँचता है मैंने आज तक इतने लाल सेब नहीं देखे ये तो काफी अनमोल है चलो खेले शाम एक बहुत ही बेकार जुआरी था शाम जाके देखता है कि वो जादूई पेड पूरा सूख चुका था ए भगवान, मैं क्यो इतना लालची बना इस लालत के कारण मैंने सब खो दिया दूर कही एक गाउं में एक व्यापारी अपनी दो बहनों के साथ रहता था दोनों का स्वभाव एक दूसरे से बिलकुल अलग था एक का नाम था खुशी और दूसरी का नाम करिश्मा था कितना खुबसूरत है आज का मौसम और उतनी ही खुबसूरत है ये हसी वादिया हमसे ज्यादा खुबसूरत नहीं हो सकता हाँ मेरी प्यारी बहन आपसे ज्यादा खुबसूरत नहीं हो सकता करिश्मा बच्पन से बहुत ही शांत, सरल और समझदार थी वहीं खुशी को अपने रंग रूप पर बहुत घमन था वो स्वार थी और जिद्धी थी दोनों के जनम दिन पर व्यापारी ने बहुत बड़ी दावत रखी सभी गाम के लोगों को दावत पर बुलाबा भेजो सभी लोग सजधच कराये थे करिश्मा की नजर एक आकरशक लड़के पर पड़ी खुशी भी उसी लड़के को देख रही थी वो देखो वो लड़का कितना आकरशक है हाँ आकरशक तो है लड़का तुम मुझे ही पसंद करेगा क्यों मुझ में क्या कमी है तुम अच्छी तरह जानती हो दावत में लड़के के परिवार वाले खुशी के लिए शादी का प्रस्ताव रखते हैं ये बात जानकर करिश्मा मायूस हो जाती है और वो जंगल की तरफ चल पड़ती है जंगल की तरफ जाते ही उसे एक बुजर्ग चादूगर रोक लेता है मैं जानता हूँ तुम्हारा मन विचलित है तुम जंगल की ओर जा सकती हो पर याद रखना अपने करतव्यों का पालन करना कोई भी काम करो आशावादी आचरण के साथ पूरी मेहनत और इमानदारी से करो और कभी भी हार मत मानना करिश्मा तुम बहुत समझदार हो मुझे तुम पर पूरा यकीन है जंगल में थोड़ी दूर जाते ही उसे एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है ध्यान से देखा तो उसे हिलती हुई घास दिखाई देती है जहां से आवाज आ रही थी करिश्मा घास के पास आकर देखती है अरे ये क्या घरगोश तुम शिकंजे में कैसे भस गए रुको मैं तुम्हें शिकंजे से बाहर निकालती हूँ वाह कितने खोब सूरत हो तुम कितने चमक रहे हो बहुत बहुत शुक्रिया तुम बोल सकते हो तुम्हारा तयालू आजरन देखकर मैं बहुत प्रतन हूँ अब तुम आगे बढ़ती जाओ वो आगे बढ़ती है उस डराबने जंगल में आगे बढ़ते हुए करिश्मा को डर लगता है अरे बापरे कितना घना जंगल है आगे जाकर करिश्मा को एक कच्छुआ एक जाल में फसा हुआ दिखाई देता है अरे तुम इस जाल में कैसे फस गए कच्छुआ बहुत कोशिश कर रहा था जाल से निकलने का शांत रहो मैं तुम्हें इस जाल से छुड़वाती हूँ करिश्मा उस जाल से कच्छुए को बाहर निकालती है अब तुम आजाद हो शुक्रिया तुमने मुझे इस जाल से आजाद करवा कर एक नया जीवन दिया है हाँ तुम भी मोल सकते हो हाँ तुम बहुत धर्या दिल और निस्वात लड़की हो अब तुम आगे बढ़ती जाओ आगे बढ़कर करिश्मा को एक बेजान और सूखा हुआ पेड दिखाई देता है अरे ये पेड तो सूख कया है लगता है इसे पानी की जरूरत है वो पास की नदी के किनारे जाती है वहाँ एक घड़ा रखा हुआ था और वहाँ से पानी भरकर पेड में पानी डालती है पानी डालते ही पेड में जान आ जाती है हाँ ये क्या अरे ये ये क्या हो रहा है धन्यवार तुमने मुझे पानी दिया तुम भी बोल सकते हो हाँ लड़की तुम बहुत नेक दिल की हो और तुम्हें किसी भी चीज का लालच नहीं है तुम्हारा दयालू आजरन देखकर मैं बहुत प्रसंद हूँ और मैं तुम्हें तोहफे के तोर पर कुछ देना चाहता हूँ जाओ, वहाँ जो नदी है उसमें एक डुब की लगाओ ठीक है, जैसे आपके आग्या वो बाहर आती है, उसे बहुत अजीब समहसूस होता है उसका रंग रूप खुद बदल जाता है, वो बहुत खूपसूरत हो जाती है ये देखिये, ये देखिये, ये सब कैसे? ये तुम्हारे कर्मों का फल है मेरा सवभाग्य है कि मुझे आपके दर्शन हुए हमेशा खुश रहो बेटा, मेरी एक सूखी टहनी तोड़ो जैसे ही करिश्म टहनी तोड़ती है, वो टहनी एक अंगूठी में बदल जाती है तुम्हें जब भी कोई दुख हो, या मन चिन्ता से घिर जाए तो इस अंगूठी को चूम लेना, फिर तुम्हारी सारी चिन्ता दूर हो जाएगी वापस आते वक्त करिश्मा को वही जादवी कच्छुआ दिखता है कच्छुआ उपर से लेकर नीचे तक हीरे की तरह चमक रहा था वाप, कितने खूपसूरत हो तुम तुम बहुत समझदार लड़की हो, मेरा ये मोती अपने पास रखो तुम्हें जब भी मदद की जरूरत हो, तो इस मोती को अपने हाथ में पकड़ कर मुझे याद करना करिश्मा थोड़ी आगे बढ़ती है, तो उसे खरगोश मिलता है अरे, तुम तो बिल्कुल ठीक हो गए? हाँ, मैं स्वस्थ हूँ, तुम्हारी उदारता और दया से भरा मन देखकर मैं प्रसन हो गया हूँ मैं तो बस अपने कर्टव्यों का पालन कर रही थी, तुम कभी किसी भी मसीबत में फस जाओ, तो मुझे आवाज लगाना, मैं तुम्हारी मदद के लिए आ जाओंगा करिश्मा आगे चलती जाती है, रास्ते में उसे वो पंडित जी मिलते है करिश्मा तुम्हारे स्वभाव को देख कर उन्होंने तुम पर उपकार किया है, जो जीवन भर तुम्हारे काम आएगा करिश्मा अपने घर वापस आ जाती है करिश्मा तुम इतनी खुप सुरक कैसे हो गई, और कहां चली गई थी, और ये सब क्या है एक पंडित में मुझे जंगल भेजा था, खुशी के मन में लालच आ जाता है, वो सीधे जाकर पंडित जी से मिलती है करिश्मा मायूस थी, इसलिए उसे जंगल में भेजा था, तुम्हें इससे कोई परेशानी तो नहीं है नहीं, मैं भी जंगल जाना चाहती हूँ उसे भी खरगोश मिलता है मेरी मदद करो, कोई मेरी मदद करो मैं यहाँ वक्त बरबाद नहीं करना चाहती हूँ मुझे जल्द से जल्द और भी खूपसूरत बनना है वो उसे अंदेखा करके आगे बढ़ जाती है खुशी आगे जाकर कच्छुए को जाल में फसा हुआ देखती है पर वो उसे भी अंदेखा कर देती है आगे जाकर उसे सूखा हुआ जादुई पेड दिखता है तुम वही पेड हो ना? जिसने मेरी बहन को पानी में डुपकी लगाने के लिए कहा था? मुझे भी बताओं कहां है वो नदी? मैं भी खुबसूरत होना चाहती हूँ खुशी की बात सुनकर जादुई पेड असली रूप में आ जाता है और खुशी को अपनी शाखा से पकड़ लेता है खुबसूरत? हाँ हाँ, बहुत खुबसूरत बनना चाहती हूँ तुमने अपनी जिंदगी में ऐसा कौन सा काम किया जो परेशानियां है तुमने कभी नीज़िवार्थ भाव से किसी की मदद की है किसी का दर्द दूर करने की कोशिश की है या कोई भला काम किया हो जिससे किसी का उधार हुआ हो नहीं लड़की तुम गलत जगह आई हो पहले अपने मन से नकरात्मक भाव हटा दो अपने अपनों से मिल जुल कर रहो दूसरों की तरहा सकरात्मक द्रिष्टी कोन रखो तुम अपने आप खुबसूरत हो जाओगी खुशी वहाँ से सीधे अपने घर लोटाती है और अपनी बहन से उसके बुरे बरताव के लिए माफी मांगती है तो दोस्तों इस कहानी से हमें ये सिक्षा मिलती है कि इनसान को उसका स्वभाव ही खुबसूरत बनाता है ना कि उसका रंग और रूप जादूई चक्की एक गाओं में रामू और शामू नाम के दो भाई रहते थे दोनों थे तो सगे भाई मगर दोनों की आर्थिक स्थिती बिल्कुल अलग थी रामू एक बड़े कार खाने का मालिक था वही शामू के लिए दो वक्त का खाना भी लाना मुश्किल था एक दिन रामू अपने पैसे गिनकर आराम करने घर गया वही शामू बाजार से खाली हाथ, भूका प्यासा घर लोटा शामू को भूका देखकर उसकी पत्मी ने कहा तुम जाकर अपने भाई से कुछ पैसे उधार क्यों नहीं ले लेते अपनी पत्मी राधा की बात सुनकर शामू ने कहा ठीक है, मैं जाकर रामू भाईया से पैसे लेता हूँ और कुछ खाने को लाता हूँ पैसों की उम्मीद में श्यामू अपने भाई रामू के घर गया मगर रामू और उसकी पत्मी ने उसे बहुत भला बुरा कहा और हद विकारी कहकर वहां से भगा दिया श्यामू उदास मन से घर लोट रहा था कि रास्ते में उसे एक प्यासी बुड़िया मिली बुड़ी अम्मा प्यास के मारे रो रही थी श्यामू से इस अम्मा की ये हालत देखी नहीं गए और वो उसे अपने घर ले आया घर जाकर उसने पहले अपनी पत्नी से कहा अम्मा को बहुत प्यास लगी है अम्मा को पानी पिलाओ, फिर थोड़ी देर आराम करवाओ घर पे मटके में जो भी पानी था, वो राधा ने बूरी अम्मा को पिला दिया और खुद शामू के साथ प्यासी बैठी रही थोड़ी देर आराम करके जब वो बूरी औरत उठी तब उसने देखा कि घर पर कुछ भी नहीं है अम्मा ने श्यामू से तुझा तुम सच में इतने गरीब हो बेटा तब श्यामू ने कहा हाँ अम्मा मेरा सारा पैसा मेरा भाई ले गया और अब मैं लकडियां बेच कर अपना गुजारा करने की कोशिश करता हूँ मगर कई बार मुझे और मेरी पत्नी को भूखा ही रहना पड़ता है बुडी अम्मा ने जब ये बात सुनी तो उन्हें बहुत बुरा लगा और उन्होंने अपनी गठ्री में से एक चक्की निकालकर शामू को दे दी अम्मा ने कहा बेटा तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है सिर भी तुमने मेरी मदद की तुम जैसे अच्छे और सच्चे इंसान का महला होगा ये लो चक्की शामू ने चक्की की ओड़ देखा और हताश होकर गहा अम्मा हमारे पास तो पीषने को अनाज ही नहीं इस चक्की का हमारे यहां क्या काम तब अम्मा मुस्कुराते हुए बोली ये एक जादूई चक्की है जब भी तुम इस चक्की से खाना मांगोगे ये तुम्हें दे देगी मगर जब तुम्हें इस चक्की को रोकना है तब इससे एक सुनहैरे कपडे से ठक देना अम्मा की बात पर शामू और राधा को यकीन नहीं हुआ लेकिन रात को भू की अवस्था में दोनों ने एक दूसरे को देखा और सोचा कोशिश करने में क्या जाता है दोनों ने चक्की से चावल मांगे और तुरन चावल सामनी आ गए दोनों ने पेट भर खाना खाया और बाकी गरीबों में भी बाट दिया फिर दूसरे दिन दोनों ने चक्की से शकर और गुड मांगा और श्यामू ने इसे बाजार में जाकर बेचा श्यामू योज चक्की से कुछ ना कुछ मांग कर बेचता था और राधा खुद के लिए और अपने गरीब परूसियों के लिए खाना मांगती दीरे दीरे दोनों के हालाद सुधर गए लेकिन ये बात रामू के कानों तक पड़ी और वो अपने भाई की सफलता के राज जानने के लिए उसके पीछे गया तब उसने देखा कि उसके भाई के पास एक जादू की चक्की है रामू के तो मन में लोब आ गया और उसने रात में ये जादू की चक्की चुरा ली घर जाकर उसने सोचा कि क्यों ना मैं भी अपने भाई की तरह शक्कर मांगू रामू ने जैसे ही चक्की से शक्कर मांगे चक्की से शक्कर निकलने लगी कुछ देर बाद वहां शक्कर का टीला बन गया जो देखते ही देखते बढ़ता गया रामू ने फिर चक्की को रोपने की बहुत कोशिश की मगर चक्की तो लगा तार चीनी का टीला और भी बड़ा बनाती जा रही थी देखते ही देखते चीनी के ढेर में रामू फस गया और चीटियां और मकोडे उसे काटने लगे सभी दर्वाजे बंद होने के कारण कोई भी उसकी मदद की पुकार सुन नहीं पा रहा था और आखिर वो चीनी के टीले में दब कर मर गया इस कहानी से हमी सीख मिलती है कि हमेशा जरूरत मन्द की मदद करनी चाहिए मदद के पास खेती के लिए बहुत सारी जमीन थी और बहुत सारी गाएं भी थी वो दोनों और गाएं खरीदना चाहते थे उनके पड़ोस में मदद नाम का एक गरीब किसान रहता था मदद के पास एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा और केवल एक ही गाए थी मदन के पास जो भी खुछ था वह उससे संतुष्ट रहता था और भगवान को उसके लिए धन्यवाद देता था देखो मदन तो बहुत खुछ लग रहा है इतने गरीबी में ये कैसे खुछ रहता है अगर हम इसकी गाए खरीद लें तो अच्छा रहेगा एक दिन रजत और रतन मदन की गाए खरीदने के लिए उसके पास आए कैसे हो मदन हम तुमारे गाए खरीदना चाहते हैं इसके बदले हम तुम्हें दस चान्दी के सिक्के देंगे मदन अपनी गाए को बहुत प्यार करता था और उसे बेचना नहीं चाहता था मुझे अपनी गाए बेचनी नहीं है आप लोग किसी और से गाए खरीद लें मदन के मना करने पर रतन और रजत बहुत गुस्से में आ गए उन्होंने सोचा कि वो मदन से बदला लेंगे रतन मदन ने हमारा अपमान किया है और गाए भी नहीं बेची हाँ हाँ रतन हमें अपने अपमान का बदला लेना चाहिए क्यों ना कुछ ऐसा करें कि वहाँ अपने गाए बेचने पर मजबूर हो जाए यही हमारा बदला होगा अच्छा अच्छा कैसे हम उसकी फसल नश्च कर देंगे तो वहाँ क्या खाएगा और क्या गाए को खिलाएगा उन दोनों ने रात के समय मदन के खेट चला दिये मदन ने जब यह देखा तो बहुत उदास हो गया हे भगवान यह क्या हो गया अब मैं जीवन यापन कैसे करूँगा कई दिन बीट गए और मदन का सारा राशन खत्म हो गया मदन और उसकी गाएं दोनों भूके थे उसने सोचा अब मैं गाएं को कुछ नहीं खिला सकता इसे बेच देता हूँ नया मालिक इसे खाना तो देगा अगली सुभा मदन गाएं और अपनी सारी पूंजी लेकर गाएं बेचने के लिए निकल पड़ा रास्ते में उसने सोचा मेरे पास केवल दस सिक्के हैं रास्ते में कोई चोर या लुटेरा मेरे ये सिक्के छीन लेगा तो बहुत बुरा होगा मैं यह सिक्के अपनी प्यारी गाएं के गले से बांद देता हूँ थोड़ी दूर जाकर वह एक सराई में आराम करने के लिए रुख गया सराई के बाहर उसने गाएं को बांद दिया और खुद अंदर चला गया तब ही गाएं के गले में बंधा चांदी का एक सिक्का नीचे गिर गया सराई के मालिक ने सिक्का गिरते हुए देखा और सोचा यह गाएं तो चांदी का सिक्का देती है शायद इसके मालिक को यह बात नहीं पता क्यों ना मैं यह गाएं खरीद लूँ क्या यह गाय आपकी है? जी हाँ, मेरी है मैं इसे बेचना चाहता हूँ इसी लिए बाजार ले जा रहा हूँ अब आपको बाजार नहीं जाना पड़ेगा मैं इसे खरीच लेता हूँ और इसके बदले मैं तुम्हें बहुत से चांदी के सिक्के दूँगा बहुत से चांदी के सिक्के? ठीक है, जैसी आपकी मर्जी सराई के मालिक से सिक्के लेकर मदन अपने घर की योट चल पड़ा घर पहुँचकर वह चांदी के सिक्के गिनने लगा और सोचा कि यह तो इतने सिक्के हैं कि वह अब एक नई गाए खरीच सकता है यह तो पांसो चांदी के सिक्के हैं कुछ ही देर में रतन और रजत वहाँ आ गए और उसके सिक्के देखकर हैरान रह गए अरे, इतने चांदी के सिक्के? तो वहारे पास कहां से आए? यह सिक्के मुझे मेरी गाए बेचने से मिले हैं भगवान ने मुझे पर कृपा की है और अब मैं बहुत से गाए खरीदूँगा रतन और रजत यह सोच कर उधास हो गए कि उनकी योजना उल्टी पड़ चुकी थी बदन अब अमीर बन चुका था किसी को नुकसान पहुँचा कर आप खुश नहीं रह सकते यह गाऊ में शंभू नाम का बिखारी रहता था वो लोगों से भीख मांग मांग के खाना जमा करता था हर दिन उसका खाना एक बिलली चुरा ले थी थी एक दिन उसने उस बिलली को पकड़ा और उसे सवाल किया ओ बिलली तुम मेरा खाना क्यूं चुराती हो जाके अमीरों का खाना चुराओ, उन्हें पता भी नहीं चलेगा मेरे भाग्य में ही ये है कि मैं तुमसे चुराओं क्यूं? क्यूंकि ये तुम्हारे भाग्य में है कि तुम अपने साथ सिर्फ आठ चीजे रख सकते हो चाहे जितनी भी कठी कर लो ये सुनके शम्भू उदास हो जाता है मेरी ही ऐसी किस्मत क्यों है? इसका जवाब तो तुम्हें बुद्धा ही दे पाएंगे अगले ही दिन वो बुद्धा को ढूनने निकल जाता है पूरा दिन यात्रा करके वो एक धनी आदमी के घर पहुँचता है और वहाँ पे रात रुखने का मन बनाता है वो जाके उसका दर्वाजा खट-खटाता है दर्वाजा खुलता है भाई सहाब मैं यहाँ नया हूँ और मैं सफर कर रहा हूँ क्या मैं रात में यहाँ रुख सकता हूँ? अच ठीक है आज़ो भाई बैठो बैठो तभी वहां से उस आदमी की बीवी पानी लेकर आती है ये लीजिए भाई पानी पीजिए कहां जा रहे हो वैसे आप यात्रा पे मैं बुद्धा की खोज में जा रहा हूँ मुझे उनसे कुछ सवाल करने है अच्छा क्या आप हमारा भी एक सवाल उनसे पूछ लेंगे जी बिल्कुल बोलिये हमारी उन्मी सार की बेटी है वो बोल नहीं पाती क्या आप बुद्धा से पूछेंगे कि वो कब बोल पाएगी जी मैं बिल्कुल पोछ लूँगा अगले ही दिन सुभा शम्भू यात्रा पे फिर से निकल जाता है धन्यवाद भाई साहब मैं आपका सवाल बुद्धा से जरूर पूछूंगा शम्भू फिर से चलना शुरू कर देता है और रास्ते में उसे बहुत सारे पहाड मिलते हैं जिनके बीच में से वो जाता है हे भगवान इन पहाडों पे चल चल के तो मैं ठक गया जैसे ही वो थोड़ा आगे बढ़ता है उसे एक जादूगर में जाता है भाई साहब क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं ये पहाड पार करने के लिए बिल्कुल आओ बैठ जाओ मेरी चड़ी पे जादूगर और शम्भू दोनों ही चड़ी पे बैठ कर निकल पड़ते हैं कुछ दूर जाने पर जादूगर शम्भू से सवाल करता है क्यों भाई कहा जा रहे हो तुम इन पहाडों के बीच से मैं बुद्धा के पास जा रहा हूँ अपने सवालों का जवाब पूछने क्या तुम मेरा भी एक सवाल बुद्धा से पूछ लोगे हाँ बिल्कुल बोलो बोलो मेरी उम्र एक हजार साल हो चुकी है और मेरी शिक्षा के अनुसार अभी तक मुझे स्वर्ग चले जाना चाहिए था क्या तुम बुद्धा से पूछ सकते हो कि मैं कब तक स्वर्ग पहुँच जाऊंगा ठीक है मैं तुम्हारा ये सवाल बुद्धा से पूछ लूँगा जैसे ही वो आगे बढ़ता है उसके रास्ते में एक बड़ी सी नदी मिल जाती है जिसे पार करके ही वो बुद्धा के पास पहुँच पाता हे भगवान ये नदी कैसे पार करूँ मैं भाग्ये से उसे एक कच्च्वा मिलता है जो उसे नदी पार करवाने का बोलता है जब वो नदी पार करवा रहा होता है तो वो कच्च्वा उससे एक सवाल पूछता है तुम कहा जा रहे हो? मैं बुद्धा के पास जा रहा हूँ अपने सवालों का जवाब मांगने अच्छा क्या तुम मेरा भी एक सवाल पूछोगे उनसे हाँ हाँ ठीक है बताओ अपना सवाल मैं पांसो सालों से एक ड्रैगन बनने की कोशिश कर रहा हूँ और मेरी शिक्षा के अनुसार मुझे अब तक ड्रैगन बन जाना चाहिए था क्या तुम बुद्धा से पूछोगे कि मैं कब तक ड्रैगन बन जाऊंगा धन्यवाद ब्यारे कच्छुए मुझे नदी पार करवाने के लिए मैं अभारी रहूंगा मेरा सवाल पूछना मत भूलना बिल्कुल नहीं मैं तुम्हारा सवाल जरूर पूछूंगा शम्भू फिर से अपनी यात्रा शुरू कर देता है और आखिरकार वो बुद्धा के मट पर पहुँच जाता है वो मट के बाहर खड़ा होके जैन की सांस लेता है आखिरकार मैं पहुँच ही गया वो अंदर पहुँचता है और बुद्धा को सादर नमशकार करता है मेरा प्रणाम स्विकार करें बुद्धा मैं बहुत दूर देश से आया हूँ आप से कुछ सवालों का जवाब पाने के लिए बेशक पूच सकते हो पर मैं सिर्फ तीन सवालों का ही जवाब दूँगा याद रहे केवल तीन सवाल शंभू हैरान रह गया पर मेरे पास चार सवाल हैं क्या करूँ वो ध्यान से सूचता है वो कच्छुए के बारे में सोचता है कच्छुआ पांस सो सालों से जी रहा है ड्रैगन बनने की ख्वाइश में बिचारा प्राणी जिन्दगी कितनी कठीन होगी उस गहरे पानी में फिर वो जादुगर के बारे में सोचता है जो एक हजार सालों से जी रहा है, स्वर्ग में जाने की कोशिश में एक हजार साल काफी लंबा टाइम है, उस जादूकर को अब स्वर्ग में चले जाना चाहिए पूरा जीवन बिना कुछ बोले, ये तो क्रूरता है फिर वो अपने बारे में सोचता है मैं बस एक बेघर बिखारी हूँ, मैं घर जाके फिर सेब भीक मांग सकता हूँ कुछ नहीं बदलेगा पर उन्हें सब का जीवन बदल सकता है अगर उन्हें उनका जवाब मिले तो जैसे ही उसने दूसरों के बारे में सोचा, उसे अपनी समस्या छोटी लगने लगी उसे पुरा महसूस हुआ, उस कच्चुए, जादुगर और उस लड़की के लिए इसलिए उसने उन तीनों का सवाल पूछने का सोचा बुद्धा ने जवाब दिया कच्चुआ 500 साल से ड्रैगन इसलिए नहीं बन पाया क्योंकि वो अपना धांचा छोड़ने के लिए तैयार नहीं है जब तक वो अपने धांचे से बाहर नहीं आएगा वो कभी भी ड्रैगन नहीं बन सकता ओ, ये किसने सोचा होगा वो जादूगर कभी अपनी छड़ी नीचे नहीं रखता जिस कारण वो उसके साहारे की तरह है जो उसे स्वर्क जाने से रोक रहा है ओ, मैं जरूर उन्हें बताऊंगा और उस लड़की का क्या वो लड़की जरूर बोल पाएगी जब वो अपने हम सफर से मिलेगी ओ, महान बुद्धा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद बुद्धा शंभू की ओर देकर मुस्कुराते हैं शंभू ने बुद्धा को प्रदाम किया और वो अपने घर की ओर निकल पड़ा रास्ते में उसे वो कच्वा फिर से मिला क्या तुमने पूछा? हाँ, बेशक, तुमें बस अपना ये धाचा निकालना है और तुम ड्रैगन बन जाओगे कच्वा अपना धाचा निकालता है और उस धाचे के अंदर बेश कीमती मोती थे जो गहरे समंदर में मिलते हैं जो वो उस श्रंभू को दे देता है इनहें तुम रखलो, मेरी तरफ से तवपा है मुझे अब इनकी जरूरत नहीं है क्योंकि मैं एक ड्रैगन हूँ धन्यवाद भले इनसान और वो उड़ जाता है आगे जाते ही पहाड की चोटी पर वो फिर से जादुगर से मिलता है क्या तुमने मेरा सवाल पूछा? हाँ हाँ, आपको बस अपनी छड़ी छोड़नी पड़ेगी आप स्वर्ग पहुंच जाओगे सच में? हाँ, बुद्धा ने यही कहा था इस तरह जादुगर अपनी छड़ी छोड़ देता है और वो शंभू को अपनी छड़ी देकर उसे धन्यवात कहकर वो स्वर्ग की ओर प्रस्थान करता है अलविदा इंसान अच्छे से रहना अब शंभू के पास कच्छुए के दिये मोती और जादुगर की छड़ी भी थी वो वापस उस परिवार के पास जाता है जिसने उसे आस्रा दिया था वो उसे देखकर खुश हुए और जवाब की उम्मीद करने लगे महार बुद्धा ने कहा है कि आपकी बेटी तब बोल पाएगी जब वो अपने हम सफर से मिलेगी और उसी च्छन वो लड़की नीचे आई और बोल पड़ी मा क्या ये वही इंसान है जो पिछले हफते आये थे वो लड़की और उसकी माता पिता हैरान थे वो शम्भू की ओर देखते है वही उसका हम सफर था माता पिता ने उनकी शादी कर दी और वो सब लोग एक साथ खुशी खुशी रहने लगे इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हम जो भी काम जनसार में अच्छा करते हैं वो वापस हमारे पास ही आता है